वेलकम टू ग्रेड अफग्रेड तो जैसे कि हम मेरा सेक्वेंसिंग सीरीज आलू है इसके मतलब इसके पहले की दो वीडियो आपको यूटूब मिल जाएंगे चैनल मिल जाएंगे तो यह जो मेरा फर्ट वीडियो है यह मैं जान बूझ पूच के अजमशन वाले वीडियो म प्रोब्लम से पहले समझना बहुत जरूरी है तो टोटल सेक्वेंशिंग जो है जो पुरा प्रोसेस बना इसमें उसमें इसमें टोटल जो तुमको जनरली कोई तो टोटल सेक्वेंशिंग करूंगा तो वट इस अवर फस्ट अजम्शिंग लेट से नो मशीन कैन प्रोसेस मोर दैन वन जॉब अट ताम तो जैसे मैंने भी दो मशीन वाला प्रोब्लम किया था है एंवान एंटू हम एक टाइम पर एक ही जॉब एक मशीन पे कर सकते हैं य सब्सक्राइब कपड़े की कटिंग हो रही है कपड़े की सिलाई हो रही है तो एक साथ सिलाई और कटिंग पॉसिबल है नहीं पॉसिबल मतलब एक मशीन पे एक टाइम पे एक ही जॉब होगा समझ में आ रहा है जो मशीन को टाइम लग रहा है उस जॉब को करने के लिए वो जॉब के order पे डिपेंड नहीं करता है तुम कुन सा भी order लो जो time 1 दिया न 1 2 वो क्या रहेगा सेमी रहेगा वो करेंड नहीं करेंगा मतलब क्या कि अगर पहले जॉब को पहले जॉब को अगर अपने पास जॉब भी है जॉब सी जॉब ए इसको फाइवार लगने वाले चलो अभी अपना assumption number three the time involved in moving a job from one machine to another is negligibly small negligibly small बत्तब लगब लगब जीरो ना के बराबर ओके तो ध्यान देना तो जैसे में तुमको solve बताया था कि 10 20 in or out तो यहां पर 20 out time रहता तो 20 यहां पर in time रहता था मतलब क्या कि एक job मतलब मशीन पर एक job खतम होके दूसरा job start करना एक job खतम किया उसके बाद दूसरा job start करने का जोग बीच का time है वह लगबग लगबग क्या है zero है the time involved in moving a job from one machine to another is negligibly small तो यह तीन हो गया है अब हम लोग और तीन assumptions देखने वाल है मतलब total six assumptions है ना तो three अभी हो गया त्री हम लोग अभी देखने वाल है तो total कितने assumptions हो जाएंगे six assumptions हो जाएंगे तो अभी तक मैंने three assumptions करा दी मैंने तुमको क्या पता था total six assumptions है तो यह four five six last three assumptions है तो fourth assumption क्या है each job once started on a machine is to be continued till its completion on it मतलब क्या अगर तुम्हारा machine one पे तुमने जॉब भी लगा दिया है तो machine one पे जॉब भी तब तक चलेगा जब तक जॉब भी खतब नहीं होता बीच में निकाल नहीं सकते यह भी एक assumption है समझ में आ गया what is our fifth assumption all machines all machines are of different type all machines are of different type मतलब देखो M1 लिखता हूं मैं M2 लिखता हूं मेरा नेक्स्ट वीडियो रहेगा वो थी मशीन प्रोब्लम रहेगा जो तीनों भी मशीन है वो तीनों अलग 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 टाइप के अगर सेन टाइप के मशीन है सेमी काम कर रहे तो मेरा अलग अलग मशीन को नहीं हो सकते तो common sense है फिर तरसम्चिन समझ में आ रहा है कि all machines are of different type जो जितने भी मशीन लिखोगे वो से अलग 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 टाइप करें अगर एक मैं जो textile industry वाला example लिया तो तो अगर एक cutting कर रहा है दूसरा क्या करेगा सिविंग करेगा मतलब एक अगर cut कर रहा है दूसरा क्या करेगा सिलेगा फिर बटन लगाएगा सही की नहीं तो ऐसा अलग अलग मशीन अलग अलग काम करेंगे last assumption six assumption all jobs are completely known जो भी अपने अगर लगाने से पहले उनका वो बिल्कुल ready है कि उनको मशीन पे लगा सकते हैं मतलब मशीन के लगाने के पहले ही उस जौब का उस जौब को क्या कि अरेंज कि आए फॉर एक्जांबल में तुमको गताता हूं जैसे चाइना में क्या हो रहा है चाइना में 3D printing से क्या बना करें घर बनने के कंडंग है तोनमको रहता है उससे हो तुमको तुमने सुना रहें तो वह घर करते टो सारे साजे लिए चीज मतह है जब कोई विशाम में जाएगा तो उसका पूरा जो प्री प्री जो काम होता है प्री प्रोसेसिंग वो हो चुका रहेगा मतलब एक बार मशीन में गया तो बाकि कोई टाइम बेस्ट होगा नहीं तो आई होब यह वीडियो जो आपको अजम्शन का वीडियो पे समझा रहेगा यह अजम्शन का वीडियो मुझे यूटूब पे नहीं मिला और general assumption लोगों को मालूम होना थी यह मेरी शुलंट को भी assumptions नहीं मालूम रहते हैं मैं बढ़ता था हूँ फिर भी नहीं मालूम रहते हैं मैं इसको सोचा एक वीजो बना रेते हैं जिससे उनको assumption समझ जाएगर कि हाँ sequence हम लों का रहे तो sequence की पीछे कितना assumption है thank you for watching this video